कलाकार के दायित्व को और अच्छे से समझाने के लिए मैं बुलाना चाहूँगी मिस्टर Sanjay Purohit को, जो कई सालों से सोशल एंटरप्रेन्योर्स के साथ काम करके एक ऐसे समाज का निर्माण कर रहे हैं जहाँ पे सामाजिक क्षेत्र और विकासीय क्षेत्र में दूरी ना हो। इनसे बातचीत करेंगी Shuchi Roy.
नमस्ते शुचि।
नमस्ते संजय सर।
बगा खान जी को सुन के इतना अच्छा लगा। मुझे मेरे बचपन के दिन याद आ गए, जब मैं मेरे नाना के घर में बाड़मेर में होता था और इसी प्रकार का संगीत मुझे रोज़ सुनने को मिलता था। बहुत ही दिल से गाते हैं, बहुत ही दिल को छू जाते हैं। तो सुचि, तुम मुझसे क्या पूछना चाहती थी?
मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि एक कलाकार की क्या जिम्मेदारियाँ होती हैं समाज के प्रति?
मेरा मानना है कि एक कलाकार की तीन प्राथमिक भूमिकाएँ होती हैं।
जी।
एक तो कला को आगे बढ़ाना, उसका रियाज, उसको समझना, उसको संभालना, ताकि वो समय के साथ धीरे धीरे कम ना होती जाए, बल्कि आगे बढ़े और भी रिफाइन हो और भी आ, वो मज़े और भी सजे, ये बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
दूसरी बात ये भी बहुत ज़रूरी है कि वो इसको अपना एक जीवन का आधार बनाएँ, ताकि उनकी देखा देखी और भी लोग उस कला को अपनाएँ और उसको अपने जीवन का आधार बनाएँ, ताकि कला जो है वो आगे आगे बढ़ती चली जाए।
जी।
और तीसरा मेरा ये मानना है कि वो इस कला का प्रचार करें और ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएँ और ज़्यादा लोगों को सुनाएँ, क्योंकि जब सुनने वाले, उसको समझने वाले, उसका ज़्यादा ज़्यादा ख्याल रखने वाले बढ़ते चले जाएँगे तो कला फिर आगे आगे बढ़ेगी।
जी।
और हर कलाकार का ये उद्देश्य होना चाहिए कि ये कलाकार उससे अगली पीढ़ी में, उससे आगे और फिर वो बढ़ती चली जाए और ज़्यादा ज़्यादा सुधरती चली जाए समय के साथ और लोगों को ज़्यादा पसंद आए। आ, मेरे हिसाब से ये तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी है।
सर, लोक कला की ग्रामीण क्षेत्रों के विकास में क्या भूमिका है?
ग्रामीण क्षेत्र का विकास तभी हो सकता है जब जीवन का ज़रिया ग्राम में आए। ऐसा नहीं है कि सारे कलाकार शहरों में जाकर के और अपनी जीविका बनाने की कोशिश करें, क्योंकि उसकी एक सीमा है।
जहाँ हैं वहीं पर अपनी कला को प्रदर्शित करें और लोगों को बुलाएँ, उनको अट्रैक्ट करें, टूरिज़्म बुलाएँ और अलग अलग तरह के जो डिफरेंट डिफरेंट मीडिया इंडस्ट्री है उनको बुलाएँ।
जी।
और जो ग्राम में सेटिंग होती है, जो वहाँ का माहौल होता है, जो वहाँ का मौसम होता है, उस माहौल, उस मौसम में उस कला का प्रदर्शन हो तो उसका असर कुछ और ही होता है।
जी। बिल्कुल।
इसलिए कला और कलाकार का ये कर्तव्य बनता है कि वो बाहर जाएँ, अपनी कला का प्रदर्शन करें और बाकी सबको आमंत्रित करें कि वो ग्राम में वापस आकर के जहाँ पर ये कला है, जहाँ पे इसकी उत्पत्ति है, वहाँ पर उसका विकास हो, वहाँ पर उसका चलन हो, वहाँ पर और लोग सीखें, वहाँ आकर के लोग सीखें, वहाँ गुरुकुल बने, वहाँ लोगों को ऐसा लगे कि यहाँ पर इस कला का स्थान है।
जी।
टूरिस्ट आए, चाहे मीडिया इंडस्ट्री आए, चाहे मूवी इंडस्ट्री आए, चाहे कल को म्यूज़िक इंडस्ट्री आए, ना कि कलाकार को ले जाएँ शहरों में और वहाँ अलग ही सेटिंग है, अलग ही माहौल है, उस माहौल में उसको परफॉर्म करवाएँ। उससे क्या होता है कि वो जो कला का सोल है, जो स्पिरिट है, जो उसकी आत्मा है, वो तो पीछे छूट जाती है गाँव में और सब लोग पहुँच जाते हैं शहर में और वहाँ पर उस सेटिंग के अंदर हम कलाकार से परफॉर्मेंस कराते हैं। तो मेरा ये मानना है कि कला का विकास और ग्राम का विकास तभी हो सकता है जब लोग उस कला को उसके स्थल पर, उसके ग्राम में जाकर के देखें।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर।
बहुत बहुत आपका धन्यवाद कि आपने ऐसे कलाकारों को हमारे सामने पेश किया।